Good afternoon dear students, welcome to Vanik Smart. I am Pradosh Mishra और आज हम इंग्लिश के एक शॉर्ट वीडियो के साथ फिर से आपके सामने उपस्थित हैं। और आज का टॉपिक है कंफ्यूजिंग वर्ड्स। कंफ्यूजिंग वर्ड्स का मतलब है वर्ड्स जो कि सिमिलर से लगते हैं लेकिन वो कंफ्यूज करते हैं। कंफ्यूजन को मिटाने के लिए चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। टेन वर्ड्स को हमने ऐसे सिलेक्ट किया है, उम्मीद है ये करने से आपका वोकैब रिलेटेड का जो स्किल है उसको कैसे सेंटेंस में यूज करते हैं उसके ऊपर ये काफी फायदेमंद रहेगा। तो देख लेते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। देखिए पहला जो वर्ड है नंबर वन पे आप ध्यान दीजिएगा, हमने यहाँ पे एक्सेस और एसेसन ये दोनों वर्ड को यूज किया है और एक तीसरा वर्ड भी है यहाँ पे देख सकते हैं एक्सेस, समझते हैं इसको। सो, पहला वर्ड जो लिखा है यहाँ पे एक्सेस, इसको हमने बताया है अप्रोच के सेंस में। जैसे कि मैं बोलता हूँ यार मुझे तेरा कंप्यूटर एक्सेस करना है, क्या चाहिए? पासवर्ड। एक्सेस का मतलब क्या होता है? A way to approach to get things done. उसी सेंस में अगर आप देखें तो यहाँ पे लिखा है it is very difficult to have an access to the prime minister nowadays. आजकल प्राइम मिनिस्टर सर से मिलना बहुत ही मुश्किल हो चुका है। अब नेक्स्ट वर्ड इसके ऊपर देखेंगे एक्सेसन। तो ये जो वर्ड है ये रॉयल्टी के साथ रिफर करता है। जैसे हम बोलते हैं ना राज तिलक होता है, ठीक है ना, राजा के बाद राजकुमार का राज तिलक होता है। तो उस राज तिलक ये जो वर्ड है इसको हम कैसे इंग्लिश में रिप्रेजेंट करेंगे? इसको रिप्रेजेंट करेंगे with that word, that word is accession. देख लीजिए यहाँ पे कैसे लिखा है, the accession of Prince Charles to the throne was welcomed by the people of England. Clear है कॉन्सेप्ट? अब तीसरे में आ जाता है एक्सेस। एक्सेस का मतलब क्या होता है? हमेशा एक नेगेटिव सेंस में आता है, मतलब मोर जितना चाहिए उससे ज्यादा, तो ज्यादा मतलब क्या होता है, उसका रिजल्ट हमेशा नेगेटिव आ जाता है ना। We should not tolerate an excess of anything, किसी भी चीज का एक्सेस को हम बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल देखिए, excess of everything is bad and should be avoided. Clear? अब देखिए सेकंड वर्ड जो आता है, यहाँ पे तीन वर्ड्स हैं। Again you can see here, one is accept, accept और एक्सपेक्ट, ये तीनों वर्ड हैं। तो पहले वर्ड जो आता है आपका एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब होता है take. Okay, are you willing to accept the responsibility? Responsibility लेने के लिए क्या तुम तैयार हो? Yes, I accept your decision, आपके डिसीजन का मैं स्वागत करता हूं। ऐसे सेंस में देखना है, यहाँ पे लिखा है the teachers accepted the invitation of the students on the teachers day. Clear है? अब दूसरा आता है एक्सेप्ट, मतलब उसे छोड़ के, एवरीबॉडी पास्ड एक्सेप्ट मी, मेरे को छोड़ के बाकी सभी पास कर गए। उसी का एग्जाम्पल देखिए, everybody except Ramesh was invited to the party. Party दी जा रही है, सबको इन्विटेशन है, एक को छोड़ के। वो कौन है बेचारा अनलकी फेलो? वो अनलकी फेलो है रमेश। अब आता है एक्सपेक्ट, ये एक्सपेक्ट वर्ड आता है एक्सपेक्टेशंस की, नए सरकार से आपकी क्या उम्मीदें हैं, उम्मीदें का मतलब आएगा expectations. What do you expect, इस सेंस में यूज होता है। तो देखिए, I never expected that my closest friends would desert me. Desert का मतलब होता है धोखा देके ठीक है ना, समझ रहे हो आप? बाकी desert me when I needed them the most, जब हमें जब सबसे ज्यादा जरूरत थी मेरे दोस्तों की, सब चले गए। ठीक है, अब आता है ऑल्टर, एक आता है ए एल टी ई आर, एक आता है A L T A R alter. तो यहाँ पे देखो एक होता है चेंज, एक होता है प्लेस ऑफ वर्शिप। इसका दूसरा भेद यह है कि A L T E R altar verb की तरह यूज होगा, लेकिन A L T R altar हमेशा एक नाउन की तरह यूज होगा। एक जगह को होता है ना, hello the bride and the groom, hello आप इसे बोल रहा हूं, ठीक है, एग्जाम्पल माध्यम से समझो पहले। The bride and the groom are requested to be on the altar to pray to the deity. तो भगवान के दर्शन करने के लिए ऑल्टर पे आ जाइए, उस सेंस में आएगा ए एल टी ए आर। देखो when I visited temple, जब मैं टेम्पल में विजिट किया, क्या देखा, I saw him kneeling at the altar praying to the deity. Clear है मीनिंग? अब पहला आता है alter, let's alter the sequence, मतलब क्या समझें, सीक्वेंस को चेंज करो। उस सेंस में जैसे लिखा है Mohan is so obstinate, obstinate का मतलब जिद्दी, इतना जिद्दी है कि याद रखिए यहाँ पे सो के साथ हमेशा दैट लगता है, ठीक है ना। No one can alter his views, alter का मतलब चेंज his views. Clear है? अब चलिए नंबर चार की तरफ, यहाँ पे दो वर्ड है, एक आता है एसेंट, दूसरा आता है एसेंट। तो यहाँ पे भी A S S C N T assent, agree, सम्मति देने के सेंस में यूज होगा। और दूसरा चीज याद रखिए, ये एसेंट वर्ड एक हमेशा नॉर्मली नाउन की तरह भी यूज होता है, वर्ब की तरह भी यूज होता है। लेकिन यहाँ पे A S C N assent जो होता है ना, ये हमेशा माउंटेन क्लाइंब के सेंस में यूज होता है। एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा, देखिए थोड़ा, जैसे लिखा है I got assent of my father to study in a boarding school. Boarding school में पढ़ने के लिए मुझे क्या चाहिए, पिताजी की परमिशन चाहिए, वो मुझे मिल गया। वो सेंस में हम क्या यूज करेंगे, एसेंट। अब एसेंट मैं बोलूंगा ना, एसेंट, एसेंटिंग द हिल, अगर इस सेंस में अगर मैं बोलूंगा, जैसे कि यहाँ पे लिखा है the ascent to Kargil hills is very arduous. Arduous का मतलब रिस्की, डिफिकल्ट, हाँ, something which is which can not be done easily, ये सेंस में वर्ड यूज होता है। क्लियर? फिफ्थ नंबर में देखिएगा वर्ड है एडॉप्ट, फिर आता है अडेप्ट, फिर आता है एडेप्ट। तो इनको भी समझते हैं। एडॉप्ट का मतलब होता है किसी को एडॉप्ट करना, जैसे कि I am childless, I am thinking of adopting a baby, ठीक है, तो वो एडॉप्शन के सेंस में एडॉप्ट आ गया। अभी एडजस्ट करने के सेंस में मेरे को यूज करना है, क्या लिखूंगा, adapt. We must adapt to circumstances. सही बात है, जिंदगी में आज सर्कमस्टेंस जो है कल तो बिल्कुल ही चेंज होगा, परिवर्तन जिंदगी का नियम है, है ना। तो यहाँ पे एडजस्ट के सेंस में आएगा तो हम वर्ड यूज करेंगे अडेप्ट। अब एडेप्ट मतलब कैसे समझे, मैं स्किल्ड हूं, एक्सपर्ट हूं, he is an adept, okay, in giving presentation, presentation skill है वो उसमें माहिर है, तो उसके लिए मैं क्या लिखूंगा, A D E P T, adept लिखेंगे। तो एग्जाम्पल को देख लीजिए, Shruti is adept in the art of dancing, expert dancer है भाई। क्लियर हो गया? अब एक सेकंड दीजिएगा, we are going to change the slide now. तो यहाँ पे देखिए छह नंबर में क्या लिखा है? एमिकेबल और एमिएबल। एमिकेबल का मतलब हमेशा फ्रेंडली सेंस में आता है, लेकिन एमिएबल का मतलब होता है लवेबल, ऑबिलाइजिंग, जो तुम्हारी बात को इज्जत करे, उसको रखे। तो कैसे यूज करेंगे? Finally the two brothers came to an amicable settlement. Amicable settlement में जो ऐसा सेटलमेंट हुआ जो दोनों तरफ से सबको मंजूरी है, कोई फ्रिक्शन नहीं रहा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों का नेचर चेंज हो गया है। नेचर चेंज होने के सेंस में अगर आएगा तो क्या लिखेंगे? एमिएबल। जैसे कि being an amiable housewife she is liked by her kith and kin. तो यहाँ पे कीथ एंड किन एक वर्ड होता है। कीथ एंड किन का मतलब होता है आपके फैमिली नियर ऐसे सेंस में आएगा, तो वहां पे हम क्या लिखेंगे? एमिएबल। एमिएबल एक एडजेक्टिव होता है, इसका एक पर्सन के लवेबल कैरेक्टरिस्टिक को हम डिफाइन करेंगे। ठीक, सेवेंथ में आ जाइए, यहाँ पे वर्ड है एसिड और एक्सीड। एक्सीड का मतलब सरपस, लिमिट को क्रॉस करके चला जाना, उस सेंस में आएगा। एसिड का मतलब भी क्या आएगा ना, टोटली आपके व्यूज को, आपके डिमांड्स को जो कंसीडर करे, उस सेंस में यूज होगा। जैसे कि हम यहाँ पे लिखे हैं the director was kind enough to accede to the request of the labourers. क्या समझे? रिक्वेस्ट है किसका? लेबरर्स का। और उन्होंने किसको रिक्वेस्ट पेश किया है? डायरेक्टर के सामने। डायरेक्टर ने क्या किया? चलो भाई तुम्हारी बात हम मान लेते हैं, उसने एग्री कर लिया ना, तो एग्री करने के सेंस में हमारा वर्ड यहाँ पे आएगा एसीड। ठीक, अब एक्सीड का मतलब do not exceed your powers, अपने पावर से ऊंचा उठकर नहीं बोलो, इस सेंस में यूज करेंगे। Your essay should not exceed 300 words, समझ रहे हो ना, आसान है, 300 से ज्यादा मतलब नंबर गए। अब चलो आ जाते हैं, तुम्हारा नेक्स्ट वर्ड यहाँ पे है कॉन्सीड। कॉन्सीड का मतलब एग्री, ठीक है ना। तो जैसे लिखा है the prisoner did not concede to the argument of the jailer. Jailer के आर्ग्यूमेंट को वो एक्सेप्ट नहीं किया, उसका कुछ ऑब्जेक्शन है, वो कॉन्सीड में आ गया। अब एट नंबर वर्ड देखिए, एक आता है ऑल्टरेशन, ऑल्टरकेशन। ऑल्टर से ऑल्टरेशन मतलब चेंज, ऑल्टरकेशन का मतलब हमेशा डिस्प्यूट, फाइट, क्वारल, आर्ग्यूमेंट, इस सेंस में वर्ड यूज होगा। जैसे कि there is no alteration in the programme yet, मतलब प्रोग्राम में कुछ भी चेंज नहीं है, इस सेंस में आएगा। आप देखो there was an altercation between the shopkeeper and the brother, दोनों के बीच में कुछ बातचीत हुआ है, चिट चैट हुआ है, इधर उधर हुआ है, none of them are feeling pleasant, उस सेंस में वर्ड आपका आएगा ऑल्टरेशन और ऑल्टरकेशन। नाइन्थ में आ जाइए, एक आता है अपोजिट, दूसरा आता है ऑपोजिट। राम एंड रावण का नेचर क्या था, अपोजिट था या ऑपोजिट था? हम लिखेंगे ऑपोजिट था एक दूसरे का। लेकिन अपोजिट का मतलब क्या आएगा? सुइटेबल टू। आपने जो कहा सिचुएशन के हिसाब से बिल्कुल सुइटेबल है। Your remarks are opposite to the situation. तो अपोजिट का मतलब ये वाला पहला वाला देख रहे हो आप, सुइटेबल। कैसे लिखा है? Her remarks about the character of her friends are quite opposite, मतलब बहुत सही बोला है। अब ऑपोजिट मतलब Sita's behaviour is opposite to that of her brother, सही बात है।
टेंथ नंबर बहुत ही आसान वाला है, देखिए एक है अफेक्ट, दूसरा आता है इफेक्ट। अफेक्ट एक वर्ब होता है, इफेक्ट नॉर्मली क्या होता है, नाउन होता है, लेकिन आपको बता दूं इफेक्ट वर्ड भी एक वर्ब की तरह यूज हो सकता है। He effected a change in my thinking process, ये अगर हम लिखें तो ये गलत ना होगा, ये सही भी हो सकता है, ठीक है। फिलहाल हम इसके ऊपर ध्यान देंगे। अफेक्ट का एग्जाम्पल देख लीजिए, लिखा है टू इन्फ्लुएंस और टू प्रिटेंड। प्रिटेंड कैसे आया? अफेक्ट का मतलब प्रिटेंड आ सकता है ना, बिल्कुल मैं बोलूंगा ना, he affected that he was hurt, मतलब वो ऐसा शो किया जैसे कि वो हर्ट है, तो यहां पे वो एक्ट ऑफ प्रिटेंस को भी इंडिकेट करेगा। एग्जाम्पल देखिए, continuous attack of asthma has affected his health. Affected मतलब it made an impact, negative impact के सेंस में आ गया। अब टेंथ में देखिए effect, influence, excessive hard work in life had adverse effect on her health. Health के ऊपर एडवर्स इफेक्ट है, इफेक्ट यहाँ पे नाउन की तरह इस्तेमाल हो गया। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको next. Thank you and God bless you.